मान लीजिए कि अगर आप बर्थडे पार्टी, एनिवर्सरी पार्टी या किटी पार्टी हो और उसे आप सेलिब्रेट करना चाहते हैं Cream Center में, तो क्या आपको अगर diabetes है तो नहीं करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। मैं आपको सिखाऊंगी कि अगर आपको diabetes है तो भी आप Cream Center में कौन सी चीज़ें ऑर्डर कर सकते हैं और कौन सी चीज़ें आपको बिल्कुल ऑर्डर नहीं करनी चाहिए। Let's begin with the menu.
Parties के बाद की ब्लड शुगर को बढ़ने से रोकने के लिए आप सिजलर्स प्रेफर कर सकते हैं, जिसमें पनीर और राइस बेस्ड सिजलर्स ज़रूर ले सकते हैं। इसी के साथ साथ बहुत सारे सॉटेड वेजिटेबल्स होने चाहिए। अगर आपके पास डीप फ्राइड पोटैटो वेजेस या कटलेट्स है तो इनका सेवन कम से कम रखें। अगर हो सकता है तो आप नॉर्थ इंडियन क्विजीन सेलेक्ट करते हैं तो दाल्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि इसी से जो आपकी ब्लड शुगर जो है वो कंट्रोल में रहेगी। कार्बोहाइड्रेट्स का सेवन कम रखें, जैसे पराठाज और बिरयानीज, इनको कम ही मात्रा में अगर आप खाएंगे तो आपकी ब्लड शुगर काफ़ी अच्छी रह सकती है। इसी के साथ साथ यहाँ के बहुत सारे सिग्नेचर डिशेज होते हैं जो बहुत डीप फ्राइड होते हैं, जैसे onion rings, cheese balls, cheese toast, nachos या भटूरे। इनका सेवन जो है वो अगर आप कम से कम रख सकते हैं तो ब्लड शुगर्स को बढ़ने से काफ़ी हद तक रोक सकते हैं। और अगर आप कोई ड्रिंक लेना चाहते हैं तो छाछ is going to be the most best rehydrating drink. ऐसे ही कंटेंट पाने के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। मेरा नाम है doctor Rachana Jasani and thank you for watching.